नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आदेशपुरी। आज शिक्षक बहाली के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि बता दें आपको कि सरकार ने एक एसएलपी सुप्रीम कोर्ट में दायर कर रखा है और इसमें फैसला होगा कि बीएड कैंडिडेट्स को बिहार के शिक्षक भर्ती में वर्ग एक से पाँच के लिए मौका दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने 11 अगस्त के अपने फैसले में यह साफ साफ कह रखा था कि वर्ग एक से पाँच के लिए शिक्षक बनना है तो आपको डीएलएड या बीटीसी का डिग्री होना चाहिए। और इसके बाद से आपको बता दें कि पूरे देश में जितने भी बीएड कैंडिडेट थे जो प्राइमरी विद्यालयों में शिक्षक बनना चाह रहे थे, या तो फॉर्म डाले थे या परीक्षा दे दिए थे, उनके सामने संशय के बादल मंडराने लगे थे। हालांकि बता दें आपको कि बिहार सरकार ने इसको लेकर अपनी स्थिति स्पष्ट नहीं की थी और bpsc भी रिजल्ट जारी करने से पहले इस एसएलपी को ज़रूर देखेगी, इसके निर्णय को ज़रूर देखेगी। हालांकि बता दें आपको कि इसमें पार्टी जो है वो bpsc को भी बनाया गया है, कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन भी bpsc के शामिल है। और ऐसे में आज सुप्रीम कोर्ट साढ़े दस बजे से सुनवाई होनी है और बहुत जल्द आज क्लियर हो जाने की पूरी संभावना है। बता दें आपको हम कि एसएलपी में पार्टी जो बनाया गया है वो बिहार में शिक्षक संघ भी है, टीईटी शिक्षक संघ को बनाया गया है। और जो एसएलपी दायर किया गया है उसमें जो टीईटी शिक्षक संघ के द्वारा नई शिक्षक नियमावली और राज्यकर्मी का दर्जा देने को लेकर जो हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही थी उसके भी जजमेंट के कॉपी लगाए गए हैं। और ऐसे में आ, जो नियोजित शिक्षक हैं उनका कहना है कि अगर सरकार जो है राज्यकर्मी का दर्जा उठाएगी तो हम भी चुप नहीं बैठेंगे, हम भी अपना पक्ष सुप्रीम कोर्ट में रखेंगे। इसके साथ साथ आपको हम बताएं कि आ, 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 जो बीएड के कैंडिडेट हैं उनका जो है काफ़ी कुछ इस जजमेंट पर निर्भर करेगा। हो सकता है कि आज कोई इंटरिम ऑर्डर जारी किया जाए। और इसके साथ साथ हम बता दें आपको कि जो शिक्षक संघ के नेता हैं उनका कहना है कि इसी जजमेंट पर निर्भर करेगा बिहार में जो शिक्षक बहाली एक लाख सत्तर हज़ार शिक्षकों के लिए हुई है उनका भी रिजल्ट इसी पर निर्भर करेगा, क्योंकि bpsc को भी इसमें पार्टी बनाया गया है। और जब यहाँ से इंटरिम ऑर्डर कुछ आएगा, अगर सुप्रीम कोर्ट रिजल्ट पर रोक नहीं लगाती है या फिर बीएड कैंडिडेट को भी कहती है कि हाँ उन्हें मौका दिया जा सकता है, तो इसके बाद का प्रोसेस जो है उससे शुरू होगा। लेकिन बता दें आपको हम कि बिहार का शिक्षा विभाग काफ़ी आसान्वित है कि उन फैसला जो है वो कुछ ना कुछ ज़रूर आएगा। और इसी को लेकर बताएं आपको कि शिक्षा विभाग के द्वारा सभी जिलों के जिलाधिकारियों को पत्र लिख कर कहा गया है कि बहुत जल्द bpsc द्वारा शिक्षक बहाली का रिजल्ट जारी किया जाएगा, तो आप अपने यहाँ ज्वाइनिंग के लिए व्यवस्था रखें, क्योंकि ये तीन चार दिनों में ही ज्वाइनिंग करा लेना है और बहुत बड़ी संख्या है छात्रों की। तो देखिए आज क्या होता है, साढ़े दस बजे सुनवाई होने वाला है और सबसे ज़्यादा ये सुनवाई जो है वो बीएड कैंडिडेट्स के लिए मायने रखता है, डीएलएड के लिए भी रखता है, क्योंकि डीएलएड अगर बीएड वालों को मौका मिलता है तो डीएलएड वाले ज़रूर इससे नाखुश होंगे, क्योंकि उनका हकमारी होगा। उनके अनुसार जो वन टू फाइव का शिक्षक बहाली है उसके लिए केवल डीएलएड ही योग्य हैं और ऐसे में बीएड वाले आते हैं तो उनके साथ अन्याय होगा। लेकिन बीएड वालों के साथ भी न्याय होना ज़रूरी है, क्योंकि वो जो हैं एनसीटीई के प्रावधानों के तहत, सरकार के नियमों के तहत ही वन टू फाइव के लिए फॉर्म डालें, तैयारी किए इतने दिन, तो न्याय हो। और सुप्रीम कोर्ट से आशा है कि आज कुछ ना कुछ न्याय होगा। जो भी अपडेट होगा हम आपको देते रहेंगे। बने रहिए आप The Bihar Top के साथ। वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहीं पर आपको शिक्षा और शिक्षक भर्ती से संबंधित हर एक अपडेट मिलते रहता है।